सक्करदरा थाना पुलिस स्टेशन के हद में एक धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया गया है। यह आरोप हजरत बाबा ताजुद्दीन ट्रस्ट की वर्तमान सचिव ताज अहमद अली सैयद ने लगाया है। इनकी माने तो 2011 से 2016 के बीच करीब एक करोड़ उनसाठ लाख बावन हजार पाँच सौ छियासी रुपए की धोखाधड़ी पूर्व कमेटी के शेख हुसैन अब्दुल जब्बार और इकबाल इस्माइल बेलची इन्होंने किया है, जिसके बाद सक्करदरा पुलिस ने इन दोनों पर मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
ताजाबाद ट्रस्ट में हुए घोटाले के मामले में बुधवार को सक्करदरा थाने में मामला दर्ज किया गया है। आरोप है कि तत्कालीन अध्यक्ष और सचिव ने पद का दुरुपयोग कर डेढ़ करोड़ रुपए का गबन किया है। इस मामले में आरोप प्रत्यारोप होने से यह मामला सुर्खियों में बना रहा। आरोपी ताजाबाद ट्रस्ट के तत्कालीन अध्यक्ष शेख हुसैन अब्दुल जब्बार और सचिव इकबाल इस्माइल वेलची बताए जा रहे हैं।
इसमें ऐसा है, तत्कालीन जो अध्यक्ष और सचिव है उनके खिलाफ अभी जो 2021 के जून महीने में जो नए नए ट्रस्टी अपॉइंट हुए, उन्होंने उनके पहले कालावधि का ऑडिट करवाए और ऑडिट में उनको कुछ अव्यवस्था उसमें नज़र आई, इसलिए उन्होंने पुलिस स्टेशन में उसके उनके खिलाफ गुना दाखिल करने के लिए एप्लीकेशन किया था। वो एप्लीकेशन के तहत अभी चौकसी पूरी की गई है और चौकसी में निष्पन्न हो रहा है कि इसमें गुना हो रहा है, तो उसमें four zero nine, four two zero और थर्टी फोर आईपीसी के सेक्शन के द्वारा गुना दाखिल किया। ये 2011 से सोलह सोलह तक का मामला है और ये ये ट्रस्ट 2001 से अपॉइंट किया गया था और इसमें शेख हुसैन करके अध्यक्ष थे तत्कालीन और तत्कालीन सचिव इकबाल वेलजी, ये दो लोगों के खिलाफ अभी गुना दाखिल है। प्राथमिक आंकड़ा तो जो ऑडिट रिपोर्ट के अनुसार एक करोड़ उनसठ लाख के करीबन ये जा रहा है, एक करोड़ उनसठ लाख।
बताया जा रहा है कि धर्मदाय आयुक्त और कोर्ट की अनुमति लिए बगैर इस दौरान पद का दुरुपयोग किया गया है। 1 जनवरी 2011 से 31 दिसंबर 2016 के बीच शेख हुसैन पर करीब एक करोड़ 48 लाख तीन सौ उन्नासी रुपए का गबन करने का आरोप है, जबकि इकबाल पर 11 लाख बावन हजार रुपए का। इस मामले के उजागर होने से मामला सुर्खियों में बना रहा है। साथ ही इस दौरान आरोप प्रत्यारोप का भी दौर चलता बना।
आपको बता दें कि धर्मदाय आयुक्त ने इसके खिलाफ सख्त कदम उठाया है। जांच समिति नियुक्त की गई है। इस बीच ट्रस्ट में हुए घोटाले के लिए शेख हुसैन और इकबाल वेलची को दोषी पाया गया है, जिसके चलते धर्मदाय आयुक्त के निर्देश पर ताज अहमद अली अहमद सैयद की शिकायत पर बुधवार को दोनों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया। INBCN NEWS के लिए कैमरा पर्सन अखिलेश भरद्वाज के साथ रूपा पंडित की रिपोर्ट।